BJP विधायक और राजस्थान विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष Kailash Meghwal ने आरोप लगाया है कि कांग्रेस समेत विपक्ष यानी अपनी ही पार्टी की ओर से गहलोत सरकार को गिराने की साजिश रची जा रही है और विधायकों की खरीद फरोख्त की कोशिश हो रही है। Kailash Meghwal को वसुंधरा राजे का करीबी माना जाता है और उन्होंने दावा किया कि विधायक भंवरलाल शर्मा ने सरकार गिराने की जैसा एक साजिश उन्होंने उसकी रची, जो साजिश आज के पहले नहीं रची गई थी।
Rajasthan में लगातार BJP पर यह आरोप लग रहे हैं कि आ, सरकार गिराने की साजिश में शामिल है। मुख्यमंत्री Ashok Gehlot कई बार आरोप लगा चुके हैं। अभी जो ऑडियो टेप जिस तरीके से सामने आए उसमें ये आरोप लगाया गया। हमारे साथ में Kailash Meghwal Kailash Meghwal BJP के वरिष्ठ नेता हैं, स्पीकर रह चुके हैं। मेघवाल साहब, आपने एक बयान भी जारी किया कि साजिश नहीं करनी चाहिए।
बिल्कुल किया है।
क्या आप मतलब क्या कहना चाहते हैं, कौन साजिश कर रहे हैं?
Rajasthan की राजनीति आज पटरी से उतरी हुई है और राजनीति के पटरी से उतरने के कारण Rajasthan की जनता को बहुत सफ़र करना पड़ रहा है। मैं भारतीय जनसंघ से, फिर जनता पार्टी से और फिर भारतीय जनता पार्टी तक मेरा राजनीतिक सफ़र है और इस सारे सफ़र में मैंने और नेताओं ने हमारे सामने यही आदर्श रखा कि नैतिक मूल्यों की राजनीति होनी चाहिए, नैतिक मूल्यों की राजनीति होनी चाहिए।
हम्म।
और आज की राजनीति जिस ढंग से हो रही है वह अनैतिक मूल्यों की हो रही है। चुनी हुई किसी भी सरकार को अनावश्यक रूप से अनडेमोक्रेटिक तरीकों से हटाना मैं राजनीतिक दृष्टि से उचित नहीं समझता, वह राजनीतिक नैतिकता नहीं है।
लेकिन आप ही की पार्टी के नेता तो कह रहे हैं कि सरकार को अब अल्पमत के अंदर है।
मैंने ऐसा स्टेटमेंट नहीं देखा।
क्या कहेंगे आपकी पार्टी के नेताओं को, क्या कहना चाहेंगे इस वक्त? क्या
मेरे मेरी पार्टी के नेताओं को कहना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी आज जनसंघ से लगाकर आज तक एक आदर्श पार्टी रही है, पार्टी विथ ए डिफरेंस। ये पार्टी विथ ए डिफरेंस का मतलब ही ये था कि राजनीतिक जो है जोड़ तोड़, राजनीतिक अनैतिकता, राजनीतिक जो है गिरावट, इससे हमेशा दूर रह के स्वच्छ राजनीति करे और स्वच्छ राजनीति के आधार पर भी पर ही Rajasthan की जनता में अपना विश्वास पैदा करे।
तो ये गिराने की साजिश कौन रख रहा है इस तरह करने की?
गिराने की साजिश अभी किस रूप में हो रही है, कहाँ हो रही है? ये ये काम
आपने कहा कि आपने कहा कि विपक्ष ये काम कर रहा नहीं करे।
विपक्ष, मैं विपक्ष को राय दे रहा हूँ, काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये मैंने नहीं कहा है। मेरा ये कहना है कि कांग्रेस की अंतर्कलह से जो स्थिति बनी है वो आज ठीक नहीं है, निंदाजनक है। इस अंतर्कलह का नुकसान Rajasthan की जनता को हो रहा है।
अच्छा, कई ये लगातार जो सवाल उठाया जा रहा है कि वसुंधरा राजे जी अभी खामोश है, क्या आपको लगता है पार्टी में उनको किनारे करने की कोशिश की जा रही है?
वसुंधरा राजे राजस्थान की वरिष्ठतम राजनीतिक व्यक्तित्व है और वरिष्ठतम राजनीतिक व्यक्तित्व से भारतीय जनता पार्टी को आज राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी है, राय लेनी चाहिए, उनसे हमेशा राय मशवरा करना चाहिए, ये आज की आवश्यकता है।
इस मामले में मशविरा नहीं किया गया, मीटिंग में कहीं थी नहीं तो बुलाया नहीं गया उनको।
मैं ये राय देना चाहता हूं कि राजनीति में जितने भी कदम राजस्थान में उठाए जाए, भारतीय जनता पार्टी को वसुंधरा राजे से राय लेनी चाहिए, उनके अनुभव की, उनकी सक्रियता की, उनकी वरिष्ठता की लाभ लेना चाहिए। यह एक राजनीतिक आवश्यकता है।
जिस तरीके के आरोप लग रहे हैं कि हरियाणा के अंदर जिस रिसोर्ट के अंदर रखा गया, हरियाणा सरकार बीजेपी सरकार प्रोटेक्ट कर रही है पायलट के जो समर्थक विधायक हैं उनको।
ये राजनीतिक जो है भ्रम जिस तरह का अभी पैदा हुआ है दो, दो महीने में, ये एक ऐसी भ्रमात्मक स्थिति है कि उसमें निर्णायक रूप से कुछ नहीं कर सकता। इसमें जो भी इन्वॉल्व है अनैतिक राजनीति में, मैं उनका जो है समर्थन नहीं करता।
ऑडियो टेप आया, क्या कहेंगे कि आप आप ही की पार्टी के एक नेता पर आरोप लगा है खरीद फरोख्त का?
ये अभी जांच का विषय हो गया, इस बारे में कोई मेरा मत नहीं है।
अनुराग ढांडा हमारे साथ हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं। अनुराग, जहां Kailash Meghwal अपने बयान से एक तरफ बीजेपी के लिए मुसीबत खड़ा कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ बैठे बैठे यहां कांग्रेस को एक मुद्दा दे दिया है।
देखिए, इस बयान का सिर्फ इतना मतलब समझ लीजिए कि गहलोत की सरकार, Ashok Gehlot की सरकार फिलहाल कहीं नहीं जा रही है और ये इशारा कर दिया है कि बीजेपी के भीतर भी लोग हैं जो नहीं चाहते कि फिलहाल सरकार गिरे।
हम्म
तो ये एक तरीके से जो sachin pilot अपने गुट के साथ जो एक कोशिश कर रहे थे कि Ashok Gehlot मुख्यमंत्री ना रहे राजस्थान के, वो फिलहाल फेल हो गया, इस बयान से साफ नजर आ रहा है। अब सिर्फ इतना सवाल बचा है कि क्या वो विधायक जो sachin pilot के नेतृत्व में बागी हो गए हैं, क्या वो अपनी विधायकी बचा पाएंगे या नहीं, वो कोर्ट के थ्रू तय होगा। लेकिन आज इस बयान से इतना जरूर साफ है, जहां वसुंधरा राजे का पूरा गुट कटघरे में खड़ा होता है, वहां इतना जरूर साफ हो जाता है कि Ashok Gehlot की सरकार फिलहाल कहीं नहीं जा रही।
बिल्कुल अनुराग, आप रहिए हमारे साथ। वहीं जिस तरीके की स्थिति दिख रही है, सीएम गहलोत ने BJP नेता Kailash Meghwal के बयान को लपकने में देर नहीं लगाई और उन्होंने मेघवाल के बयान का हवाला देते हुए ट्वीट किया और लिखा कि बीजेपी के स्वयं के नेता श्री Kailash Meghwal, जो पूर्व मंत्री और राजस्थान विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष हैं, उन्होंने प्रदेश में सरकार गिराने को लेकर पिछले दो महीने से जो माहौल बना हुआ है, हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं, उन्हें बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बताया है।
rajasthan में सीएम गहलोत और सचिन पायलट की खींचतान के बीच एक फोन टैपिंग कांड पर बीजेपी ने कांग्रेस सरकार पर जोरदार हमला बोला। बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने पूछा कि क्या राज्य में सभी पार्टियों के नेताओं के फोन टैप किए जा रहे हैं? बीजेपी ने सीएम गहलोत पर निशाना साधते हुए गहलोत सरकार पर एक के बाद एक कई सवाल दाग दिए और फोन कांड की सीबीआई जांच कराने की मांग की। तो संबित पात्रा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिसमें उन्होंने कई सवाल, एक के बाद एक छह सवाल उनके रहे कि क्या आधिकारिक रूप से फोन टैपिंग हुई है, क्योंकि पार्टी का कहना है कि ये पूरी तरीके से सच्चाई है इसमें और ये एकदम सही बात है। अगर फोन टैपिंग हुई है तो क्या ये कानूनी विषय नहीं है? ये तमाम सवाल बीजेपी की तरफ से उठाए गए।
जो राजस्थान की कांग्रेस की सरकार है, बोल्ड लेटर्स में हम पूछ रहे हैं, भाजपा पूछ रही है, क्या फोन टेपिंग किया गया? क्योंकि आप और आपके प्रवक्ता, आपके बड़े नेता इंक्लूडिंग मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कि ये जो टेप्स हम देख रहे हैं ये ऑथेंटिक है, जबकि एफआईआर में नाम नहीं है। एफआईआर में तथाकथित कहा जाता है, एफआईआर में कहा जाता है ये जो टेप से हमें सोशल मीडिया इत्यादि से मिला है, मगर आप तो सीना ठोक के कह रहे हैं ये ऑथेंटिक है। मतलब फोन टेपिंग किया गया क्या, तभी तो ऑथेंटिक है या नहीं आप कह सकते हैं। ये पहला प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है, is it not a sensitive issue? Phone taping अगर किया गया है, क्या ये एक संवेदनशील और एक कानूनी विषय नहीं है? Is it not a sensitive and a legal issue? इसका जवाब कौन देगा? जो फोन टेपिंग होता है उसके लिए एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होता है। वो प्रोसीजर मैं लेके आया हूं, ये प्रोसीजर से आपको अवगत भी कराऊंगा। क्या ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर इसको कांग्रेस की सरकार ने फॉलो किया? ये केवल भारतीय जनता पार्टी नहीं, ये भारत की जनता जानना चाहती है कि उनकी प्राइवेसी खतरे में है क्या। ये राजस्थान की जनता जानना।